लोड लेगा तब आप परेशान नहीं होइएगा। सिस्टम है, टेक्निकल चीज़ें हैं, कभी-कभी थोड़ा बफरिंग हो जाता है। तो इसको आप लोग बता लिए जैसे, उस तरह से अगर मैं बोलूं कि फोर और टू का एलसीएम बताइए तो इसका थोड़ा कठिन है, इसमें कुछ नहीं था, सब चर्चा करेंगे पूरी कहानी विस्तार से। आइए सबसे पहले हम बात करते हैं एलसीएम की। एलसीएम मतलब होता है लीस्ट कॉमन मल्टीपल, जिसे हिंदी में लघुत्तम समापवर्त्य बोलते हैं, जानते हो कि नहीं? हम्म, लघुत्तम समापवर्त और महत्तम समापवर्तक, ये सब पढ़े आप लोग? <clears throat> देखिए महत्तम समापवर्तक का मतलब एचसीएफ होता है, लेकिन इसमें वर्त होता है, मल्टीपल जो है, जैसे पढ़ाया था ना उसमें अपवर्त्य, अपवर्त्य पढ़ाया था ना, उसमें क्या पढ़ाया था? अपवर्तक पढ़ाया था। दोनों एक दूसरे से संबंधित हैं, जैसे अपवर्तक है वैसे समापवर्तक। समापवर्तक का मतलब एक प्रकार से अगर बात करें तो कॉमन है, ऐसे तो कुछ होगा शायद। आइए अभी आगे चर्चा करेंगे तो सब क्लियर हो जाएगा। <clears throat> हम लोग को फिलहाल इतना इंग्लिश में ही देखना है, हिंदी में इसे लघुत्तम समापवर्त बोलते हैं, लिख लीजिए। कुछ लोग कहते हैं हिंदी में नहीं लिखते हैं, हिंदी बड़ी कठिन है। लघुत्तम समापवर्त ये ऐसे लिखते हैं, ठीक है। <clears throat> यहाँ समा और अपवर्त मिला के हमें लगता है जो लोग संधि पढ़े होंगे उन्हें मालूम होगा ये समापवर्त बना है। समा का मतलब एक प्रकार से समान, अपवर्त, हम्म <clears throat> क्योंकि कल ही अभी आपने ये अपवर्त पढ़ा है, पढ़ा है ना भैया, और ये अपवर्तक भी पढ़ा है। इसको ऐसे लिखते हैं ऊपर रा लगा के, थोड़ा गलत हो गया है फिलहाल, आप समझ रहे हो ना। तो ये अपवर्तक पढ़ा है, अपवर्त पढ़ा है। अब समापवर्तक और समापवर्त पढ़ेंगे, हम्म ठीक है। चलिए अच्छी बात है, जिनको बेसिक पढ़ना है रात के नौ बजे से पढ़ सकते हैं वो। तो दो और तीन का एलसीएम छह हो गया, कैसे आपको पता है? पहले हम रूल पे बाद में चलेंगे, पहले छोटी छोटी कॉमन चीजें आपको आनी चाहिए। देखिए साथियों, एलसीएम में ऐसा होता है, कोई दो संख्याएं जिनका कोई मतलब कॉमन गुणनखंड ना हो, उनका एलसीएम सदा हमेशा उनका गुणनफल ही होता है। मतलब जो नंबर है उसका कोई कॉमन फैक्टर ना हो, ठीक है। जैसे एक अगर मैं यहां पर और भी देता हूं, कोड नंबर चार मान लीजिए, जैसे मैंने टू लिखा, ये फाइव लिखा और ये सेवन लिखा, इनका अगर हम एलसीएम बोलें तो आप बिना कुछ किए आधा मिनट में बता ले जाएंगे।
ठीक है, बहुत अच्छे। चलिए, इनका एलसीएम सेवन जीरो सेवेंटी होगा। बिना कुछ किए, बिना किसी लाग लपेट के आप गुणा कर दो, बस सिर्फ मल्टीपल कर दीजिए, एलसीएम हो गया। लेकिन ध्यान रहे, ये नियम उन्हीं पर लागू होगा जिनके कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, यानी कॉमन अपवर्तक नहीं है। जिन्हें हिंदी में बात करेंगे तो जिनके उभयनिष्ठ अपवर्तक नहीं है, हिंदी में उभयनिष्ठ बोलते हैं, इंग्लिश में कॉमन बोलते हैं। ठीक है, आइए देखिए एक और बताइए। जैसे मैंने लिखा वन थ्री फाइव और आ, मान लेते हैं कि मैंने दो लिख दिया। अब बताइए इनका एलसीएम कितना होगा, जरा सोचिए और बताइए कितना होगा। आप समझ गए होंगे कहानी, तो हम आगे बढ़ते हैं। समझ गए इनका एलसीएम कितना होगा, कोई बताएगा? डॉली सर अगर शेयर करेंगे तो सब टॉपर हो जाएंगे। यही जलन तो हमें खा ले रही है, स्टूडेंट में यही प्रॉब्लम है। अभी कोई गंदा सा वीडियो हो, भद्दा सा, उसे जरूर शेयर करेंगे। अभी मैं किसी को गाली दे दूं तो ये सब वायरल कर देंगे, देखो देखो ये मास्टर होके घर आ रहा है। फिर नहीं सोचेंगे कि हम अगर शेयर करेंगे तो सब लोग गालीबाज हो जाएंगे, सब लोग गंदे हो जाएंगे ना, इसको नहीं सोचेंगे। लेकिन पढ़ाई वाला वीडियो कह रही कि अगर शेयर करेंगे तो सब टॉपर हो जाएंगे, हम तो पीछे हो जाएंगे। इसका आंसर ठीक है, सबका गुणा कर लेंगे, एक तिहाई तीन पचे पंद्रह और दूना तीस, कितना आ जाएगा तीस, कितना आएगा थर्टी। अगर इनके एचसीएफ की बात करें यहीं पर तो क्या होगा, आप इसको समझ गए ना, इनके कोई कॉमन फैक्टर नहीं है आपस में किसी भी नंबर के, इसलिए इनका सिर्फ और सिर्फ गुणा करके ही एलसीएम निकाल लिया जाता है। ठीक है, आइए आगे अब हम कुछ नए नए तरीके, नए नए तरीके तो नहीं, फिलहाल नए क्वेश्चन पे चलते हैं, आपको अंतर समझाते हैं। आ, इसमें बताइए, जैसे मैंने चार छः और आठ ले लिया, अगर इनका एलसीएम करेंगे तो क्या इनका डायरेक्ट गुणा करके कर सकते हैं? नहीं। अब मैं कम समय में ज़्यादा पढ़ाऊंगा, बोलूंगा कम, देखूंगा ज़्यादा। आओ इधर देखो, इनमें कॉमन फैक्टर हैं, इनमें जो फैक्टर हैं वो कॉमन है एक दूसरे के। आ, इनका थोड़ा मैं एक्सप्लेन कर देता हूं तब इन पे आता हूं। जैसे वन लिखा, वन के अगर फैक्टर करेंगे तो वन अकेला है ये, इसके आगे नाथ ना पीछे पगा वाली कहानी है, इसके कुछ नहीं है, कोई नहीं। थ्री की बात करें तो थ्री का वन और थ्री दो फैक्टर हैं। वैसे अगर फाइव की बात करें तो ये भी योगी महाराज हैं, इनके भी कोई नहीं है, एक खुदा है भगवान, एक खुद है बस। दो की बात करें तो ये भी ऐसे ही, लेकिन ये लड़के बच्चे वाले हैं, फैमिली वाले हैं, इनके भैया भी हैं, भाभी भी हैं, आजी आजा नाना काकी सब हैं।
इनका अगर मैंने लिखा तो इनका वन भी फैक्टर है, टू भी है, फोर भी है। इनका लिखा तो वन भी है, टू भी है, थ्री भी है, सिक्स भी है। समझते जाइए मैं जो बताने वाला हूँ। एट का अगर लिखा तो वन टू फोर एट। इनमें और उनमें अंतर क्या है समझिए। इनका सिर्फ मल्टीपल करके ही एलसीएम निकाल लेते हैं, डायरेक्ट गुणा करके। क्यों? क्योंकि इनके कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। आप कहोगे का है झूठ बोल रहे हो संझा सवेरे, वन सब में कॉमन तो है ना। हाँ वन कॉमन है, लेकिन इसकी कोई गिनती नहीं होती है, इनकी कोई गिनती नहीं होती है, इनसे कोई मतलब नहीं होता। एक्चुअली वन से किसी भी नंबर में अगर मल्टीपल कर दें, गुणा कर दें या भाग कर दें, कोई फर्क नहीं पड़ता है। हाँ, लेकिन जोड़ा घटाया नहीं जा सकता, क्योंकि एक जोड़ने या घटाने से फर्क बहुत बड़ा पड़ जाता है। तो इसमें कोई कॉमन गुणनखंड नहीं है। अगर इसे थोड़ा और डिटेल में बोलें तो वन को छोड़कर, वन को छोड़कर कोई और कॉमन गुणनखंड नहीं है। लेकिन इसमें भी ऐसा है क्या? रोशनी कुमारी बताइए, रियांक कसौधन, इसमें ऐसा नहीं है, क्योंकि इसमें वन को अगर छोड़ दें तो इसमें देखिए दो सब में कॉमन है। आ, अगर फोर इसमें भी होता संयोगवश तो ये फोर भी कॉमन था, लेकिन गड़बड़ा गया, अब नहीं है। हम्म, बात समझ में आ रही ना? उसके बाद हम एलसीएम में ये भी देखते हैं, जब संख्याएं दो से अधिक हैं, जब दो से अधिक हों तो हम वो भी देखते हैं कि कोई गिनती जो सिर्फ दो में कॉमन हो उसको भी घेरते हैं, ठीक है। तो सिर्फ दो में कॉमन ये फोर है, इसको भी हम घेरेंगे इसे, ठीक है। समझ रहे हो ना आप लोग? अब क्या करेंगे, हमें अगर इनका एलसीएम फाइनल करना है तो क्या करेंगे, जो सब में कॉमन था पहले उसे एक बार लिखेंगे, टू टू टू। उसके बाद जो दो में कॉमन था उसको भी एक बार लिखेंगे, जैसे ये फोर। फिर जो किसी में कॉमन नहीं था उसको भी लिखेंगे। हम्म, समझ रहे हैं ना आप लोग? लेकिन हम किए क्या है पता है, हम लोग तो फैक्टर निकाल रहे थे, क्या ये सही होगा क्या एलसीएम के लिए? ये सही नहीं होगा ना, क्योंकि हम लोगों ने उस तरह के फैक्टर तो निकाले नहीं। उन्हें क्या बोलते हैं, अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे ना हम, अगर एलसीएम निकालेंगे तो। हम्म, अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। क्या इस तरह से एलसीएम निकाला जा सकता है? क्या इस तरह से एलसीएम निकाला जा सकता है? आप लोगों को लग रहा है? देखिए गुणनखंड भी दो तरह होते हैं, अभी तक हम सिर्फ गुणनखंड बोलते आए हैं, फैक्टर फैक्टर फैक्टर, लेकिन वो दो तरह के होते हैं।
कैसे? एक भाज्य गुणनखंड होते हैं, एक अभाज्य गुणनखंड होते हैं। आइए बात करते हैं अभाज्य गुणनखंडों की, ठीक है। इनको यहीं पे छोड़ देते हैं क्योंकि ये लाइन अलग है, मैं इनको कुछ और बताने के लिए लिख रहा था, ठीक है, इनको मैं कुछ और बताने के लिए लिख रहा था। ये अभाज्य गुणनखंड नहीं है, ये भाज्य गुणनखंड है। जैसे अगर हम फोर की ही बात करें तो फोर में हमने देखिए यहाँ पे क्या लिखा था, टू भी लिखा था, फोर भी लिखा था, ये एक दूसरे से कट पिट रहे थे, है ना। तो उम्मीद है कि आप समझे होंगे। इसमें हमने आपको सिर्फ और सिर्फ फैक्टर बताया। एलसीएम की बात करेंगे अभी, थोड़ा रुकिए रुकिए, बताएंगे, वो भी बताएंगे, वो भी बताएंगे, वो भी बताएंगे, थोड़ा रुकिए, सब्र करिए। पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि आखिर एलसीएम का मतलब क्या है, क्योंकि हम जब पढ़ते हैं डिटेल में पढ़ते हैं ना। आइए जल्दी जल्दी से समझते हैं एलसीएम का वास्तव में मतलब क्या है। देखिए जैसे अगर मैंने नंबर लिखा, दो नंबर छोटे छोटे हैं, फोर और एट। अगर हम फोर और एट का एलसीएम आपसे पूछें तो आप सभी बता लोगे ना क्या होगा। अभी अभी मैंने बताया था लीस्ट कॉमन मल्टीपल, ये होता है एलसीएम का फुल फॉर्म। लीस्ट मतलब छोटे से छोटा, कॉमन मतलब कॉमन यानी उभयनिष्ठ हिंदी में बोलते हैं, मल्टीपल मतलब गुणज। तो वो सबसे छोटे से छोटा गुणज, यानी सीधी सीधी देसी भाषा में बोले तो वो छोटी से छोटी संख्या जो इन दोनों संख्याओं से कट जाए वही एलसीएम होगी। वो छोटी से छोटी संख्या जो दोनों से विभाजित हो जाए पूरी तरह से, बस वही आंसर है। मिताली सिंह, नेहा मिश्रा, दिव्या तिवारी, रूपेश, ठीक है। तो भैया हो इन दोनों से कट जाए। अगर हम बात करें फोर की तो ठीक है, फोर फोर से तो कंप्लीटली डिवाइड है, लेकिन फोर जो है वो एट से पूरी तरह से डिवाइड नहीं होगा। कहने का हमारा तात्पर्य ये है कि जो फोर है वो एट से इस तरह पूरी तरह डिवाइड नहीं होगा। लेकिन अगर हम एट को ले लें तो भैया एट ले लें तो इनसे दोनों काम चल जाएगा। कैसे? क्योंकि एट में अगर हम फोर से भाग करें तब भी जीरो आएगा, और अगर एट में हम एट से भाग करें तब भी जीरो आएगा शेषफल, यानी इसका आंसर क्या होगा, आठ होगा। बिना किसी नियम के, बिना कुछ किए आंसर आ गया।
बताइए, आया ना? सभी को आया ना? ठीक है, बिना किसी नियम के कुछ किए हम डायरेक्ट आंसर निकालेंगे। अभी एक और देखिए, जैसे हमने एक नंबर ले लिया फोर और एक नंबर ले लिया ट्वेल्व, बताइए इसमें दोनों में एलसीएम क्या होगा? सोच के बताइए। आइए अभी बड़े बड़े गिनती भी करेंगे, आप लोग ये मत सोचना कि ये बच्चों वाला खेल हो रहा है। हमारी कोशिश है ना हर किसी को समझ में आना चाहिए, बाकी हाई फाई लंबा चौड़ा तो हर कोई पढ़ा देता है यूट्यूब पे ना, वैसे भी हर जगह लोग पढ़ा देते हैं, लेकिन लोग परेशान हो जाते हैं, उनका दर्द और तकलीफ कोई समझ ही नहीं पाता है, जो अंदर ही अंदर खुद को गरियाते रहते हैं, हाँ कि पढ़ा का है नहीं बचपन में, मर का नहीं जाता तू, अब मैथ का है नहीं पढ़ा था। नहीं तो ऐसा नहीं करना बिल्कुल भी। देखिए इसमें वो छोटी से छोटी गिनती जो इन दोनों संख्याओं से कट जाए पूरी तरह, दोनों से, तो अगर हम देखें तो फोर तो फोर से कट जाएगी पूरी तरह, लेकिन बारह से भी वो गिनती कटनी चाहिए। तो भैया बारह से भी अगर कटेगी तो वो बारह ही होगी, क्योंकि बारह जो है वो फोर से भी कट जाएगी और ट्वेल्व यानी बारह से भी कट जाएगी। ठीक है, यानी कहने का तात्पर्य यह है कि इसका एलसीएम क्या होगा, वन टू ट्वेल्व होगा। लेकिन रुको अभी थोड़ा सब्र करो, हाँ, अगर मैं इसमें थोड़ा बदलाव कर दूं ऐसे, अब देखना, और मैंने ऐसे लिख दिया भैया, आप बताओ अब इनका एलसीएम क्या होगा? आप बताइए इनका एलसीएम क्या होगा? अब बात अलग हो गई, अब वो ऐसे नहीं रह गई, जल्दी बताइए। देखिए अब यहाँ पर जाहिर सी बात है कुछ बात कहानी सब अलग हो गई। अलग इसलिए हो गई है, किस लिए अलग हो गई बता रहा हूं। देखिए तीन गिनती हो गई, वो छोटी से छोटी संख्या इनका एलसीएम होगी जो इन तीनों से पूरी तरह कट जाए, तीनों से बिना किसी नियम के। आप सोच के बताओ एक बार। मान लेते हैं हमने बीस ले लिया, तो बीस तो चार से भी कट जाएगी, दस से भी कट जाएगी, लेकिन पंद्रह टंगरी फंसा लेगा, पंद्रह से नहीं कटेगी, कहेगा ना इसको स्वीकार नहीं है, तो बीस नहीं होगा। अगर हम तीस ले लें, ये लोग जो साठ और डेढ़ सौ पे जा रहे हैं, इन लोग की आंखियां बंद है का? हम्म भाई तीस लेके ट्राई कर लो, क्या तीस नहीं कटेगा क्या? नहीं, इनकी आंखियां खुली हमारे बंद है। तीस नहीं कटेगा, क्यों? तीस इससे कट जाएगा, इससे कट जाएगा, लेकिन फोर से थ्री जीरो थर्टी कंप्लीटली डिवाइड नहीं होगा। फिर कौन होगा?
इसमें लफड़ा इस बात का है कि दो संख्याएं सम है एक विषम है, इसलिए ये आसानी से नहीं होने वाला ना। तो इसमें बिल्कुल नरेश जी बता रहे हैं, शिवानी चौरसिया, शिल्पा केसरवानी, हिमांशु शुक्ला, ठीक है, साठ हो सकता है। क्या साठ के नीचे भी कोई हो सकती गिनती? हम मान लेते हैं, चलिए साठ है, इनका एलसीएम क्या होगा, साठ। अब इनको हम पारंपरिक तरीके से लगाते हैं, जो इनका धर्म है, धर्म कर्म जैसे होता है, आइए उस तरह से करते हैं। गुणनखंड विधि, अभी तक तो ये कोई विधि नहीं थी, ये बुझौल हो रही थी। हाँ, जैसे पहेली बूझा जाता है, हम लोग अभी तक उत्तर वैसे बूझ रहे थे, लेकिन ये मैथमेटिक्स है, इसमें सिर्फ बूझने से काम नहीं चलने वाला है, इसमें कुछ नियम कानून मालूम होना चाहिए। आइए, हमने लिया फोर, टेन और वन फाइव फिफ्टीन, इनके सभी के हम अभाज्य गुणनखंड लिखेंगे। हम्म, क्या लिखेंगे? प्राइम फैक्टर लिखेंगे। प्राइम फैक्टर और फैक्टर के बारे में हम आपको थोड़ा सा बताएं कि ना बताएं, जाने दीजिए, बाद में बताएंगे। चलिए, तो इनके प्राइम फैक्टर क्या होंगे? दो गुणा दो, इनके क्या होंगे? दो गुणा पाँच, इनके क्या होंगे? तीन गुणा पाँच, है ना, होंगे कि नहीं? अब क्या करेंगे, हमें क्या करना है, इनमें एलसीएम लेना है। तो हम ये कोशिश करेंगे जो नंबर पहले तीनों में कॉमन है उसको पहले घेरेंगे। क्या कोई गिनती तीनों में कॉमन है? कोई तीनों में कॉमन है? मनोज बताइए। नहीं कॉमन है, तीनों में कोई गिनती कॉमन नहीं है, लेकिन जो दो में कॉमन है उसको घेरेंगे फिर, मतलब ऐसे ऐसे घेरेंगे, ऐसे, ठीक है, ये हो गया। अब पांच भी दो में कॉमन है, इसको भी घेरेंगे, जो जो मैंने घेरा है उसको लिख देंगे, याद रहे एक ही बार लिखेंगे, ठीक है। अब जो बेचारे छूट जा रहे थे, किसी की पार्टी में शामिल नहीं थे, इनको भी लिख लेंगे, ये दो और ये तीन, दो पंचे दस, दूना बीस, तिहाई साठ, ये हो गया आंसर। इस तरह से एलसीएम किया जाता है जब तीन गिनती दी गई हो। मैंने तो सबसे पहले तीन गिनती बता दिया, पहले इसको नहीं बताना था वैसे, ठीक है। अगर यहीं पर दो गिनती दी गई होती तो आइए दो गिनती वाला पहले बताता हूं। जैसे मान लेते हैं बारह दिया गया होता और अठारह दिया गया होता, तो बारह और अठारह का कैसे करते, एक मिनट के लिए देख लीजिए। पहले बारह के गुणनखंड करेंगे, दो दूना चार तिहाई बारह, ये अभाज्य गुणनखंड कहलाते हैं। हम्म, अभाज्य गुणनखंड और गुणनखंड में आखिर क्या अंतर है? आप कहोगे इतना कलश चिल्लाए जा रहे हो लेकिन अंतर नहीं बताए अभी, तो एक दिन में बता देंगे तो अगले दिन का हमारी शक्ल देखने आओगे। हम्म, जरूरी है ना, अकेले रात में क्या दीवालों से बात करें, आना जरूरी है। आइए देखिए, ये दो तिहाई छह त्रिक अठारह, बताएंगे बताएंगे। ये क्या हुए, इसके फैक्टर हो गए। अब इनको मैं मिटा सकता हूं इधर साइड से, तभी इनकी रोशनी दिखेगी, नहीं तो ये बहुत ज्यादा लंबा चौड़ा फैलाए हैं, उनका दिख नहीं रहा है। इनका आंसर कुछ लोग फटाफट कमेंट कर रहे हैं, छत्तीस आ रहा, ठीक है। देखिए मैं बताता हूं जो मुख्य बातें हैं उस पर आता हूं। समझिए, समझने की बात यह है कि इनमें जो दोनों में कॉमन है पहले वो नंबर हम पकड़ेंगे, ठीक है। तो अगर आप देखिए तो दोनों में कॉमन टू है। अब ये टू बेचारा अकेला है, इसका कोई जोड़ीदार है ही नहीं। ये थ्री भी जोड़ीदार है, तो यहाँ पे लिखेंगे एलसीएम, जो दोनों में कॉमन था उस जोड़े से एक एक निकाल लेंगे, इसमें से एक दो ले लिया, इसमें से एक तीन। फिर जो कहीं कॉमन नहीं था उसको भी लिख लेंगे, जैसे ये दो बचा था अकेला, ये तीन, दो तिहाई छः त्रिक अठारह दूना छत्तीस, कितना आ गया थर्टी सिक्स। ये तो एकदम आसान वाला था ना। अभी एक चीज और बताएंगे, आप मुझे ये बताओ भैया, ए रजल जी बताओ तो इधर, अगर यक्स और यक्स स्क्वायर का एलसीएम बोले तब का होगा? हाँ, गिनती वाला तो बता ले रहे हो खटाखट फटाफट, इसको भी जानो, ये भी आपके देश के नागरिक हैं, बताइए। और आप लोग अभी तक क्लास को लाइक नहीं कर रहे हो, क्या चाहिए? मतलब आरती वारती उतारना पड़ेगा तब करेंगे का। सभी जितने भी साथी जुड़े हैं नए पुराने, अगर अभी तक वो pvr study परिवार को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो सब्सक्राइब कर लें और शामिल हो जाएं साढ़े तीन लाख साढ़े तीन लाख लोगों की संख्या में। आपको पता है pvr study के तीन चैनल चलते हैं अलग अलग कैटेगरी के, जिसमें से सबसे बड़े चैनल में साढ़े तीन लाख के लगभग में सब्सक्राइबर हैं, मतलब स्टूडेंट हैं एक प्रकार से। अच्छी बात है, आप लोगों का प्यार है, सपोर्ट है। चलिए, इसका आंसर अगर कोई दे रहा है तो वो गलत दे रहा है। आ, इसका आंसर जितने लोगों ने दिया सब गलत दिया है। मानवेंद्र सिंह ने सबसे पहले बताया है, और अनुपम का भी गलत है, रियांग का भी गलत है, डॉली का तो बिल्कुल एकदम 110% गलत है, नेहा मिश्रा का सही है, बहुत अच्छा, वेरी गुड, नेहा मिश्रा बिल्कुल सही है। और नेहा नाम की वर्मा जी भी हैं, इनका गलत है। नेहा गौतम का भी गलत है।
अब बोलेंगे ही नहीं किसी का। चलो आगे इधर आओ। इसका करेक्ट आंसर एक्स का स्क्वायर होगा, लेकिन मैं बताऊंगा नहीं अभी क्यों होगा, लास्ट में बताऊंगा, पहले कुछ और बताने वाला हूं। इधर देखिए गुणनखंड दिख रहा है ना, संख्या अभाज्य गुणनखंड जिसे बोलते हैं प्राइम फैक्टर, इसे सिर्फ फैक्टर बोलते हैं, सिर्फ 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 मतलब समझ रहे हो ना। आइए आगे बात करते हैं, ध्यान दीजिएगा और देखते जाइएगा। देखिए साथियों, इसको मैं बताने के लिए अभी बोल रहा था कि बताऊंगा बताऊंगा। हमारी कोशिश है कि आपको 101% समझ में आना चाहिए। अगर आपको नहीं आता तब भी आपको आना चाहिए। अगर मैंने संख्या ले लिया 12, तो इनके जो फैक्टर हैं वो कुछ इधर दिखाऊंगा कुछ उधर। ए भाई चल जा यार, सही से चल नहीं रहा ना ये। जैसे अगर मैंने लिखा one two three four six twelve, तो ये सभी क्या हैं, इनके फैक्टर हैं। देसी भाषा में बोलें तो साधारण तौर साधारणतः इनके गुणनखंड है, ठीक है। लेकिन इधर जो लिखेंगे वो ऐसा नहीं होगा। इधर देखिए, जैसे मैंने लिखा वन टू थ्री, हाँ, अब फोर नहीं लिखेंगे यहां ना, फोर नहीं लिखेंगे। और क्या फिर आप कहोगे और तो कोनो नंबर लिखबे नहीं करेंगे, और कोनो नंबर लिखबे नहीं करेंगे। इधर वन टू और टू एक बार और रहेगा, और ये थ्री। इनमें इनमें थोड़ा अंतर होता है। इन फैक्टर को आपस में गुणा नहीं किया जाता है। ये जो अभाज्य गुणनखंड होते हैं उनका मल्टीपल करके उस नंबर को प्राप्त किया जा सकता है। समझ में आया ना? अभाज्य का मतलब ये है कि देखो भैया, ये जो ये फोर है और सिक्स है और ट्वेल्व है, ये भाज्य गुणनखंड है, क्योंकि अभी भी ये किसी संख्या से कटेंगे। समझ रहे हैं ना? ये साधु सन्यासी नहीं बने, मौका मिलेगा तो ये भटक जाएंगे। आइए देखिए ये क्या होंगे, अभी भी ये विभाजित हो सकते हैं, लेकिन ये नहीं होंगे ना दो किसी से कटेगा और दूसरी अन्य संख्या से, ना ये कटेगा ना ये कटेगा। यही हम आपको बताना चाहते थे। तो जब हम एलसीएम लेते हैं ना, उसमें हम ये वाला गुणनखंड करते हैं, अभाज्य गुणनखंड करते हैं, ठीक है।
पवन कुमार, कैसे आप पहचानते हैं समझ नहीं आया, इसके लिए रोज पढ़ना पड़ेगा। ये भूल चूक से आ गए हो ना, इसलिए नहीं आ रहा है। जैसे पंद्रह है, इसका देखिए क्या होगा, वन थ्री फाइव फिफ्टीन। ये बताइए आप लोग इसका अभाज्य गुणनखंड क्या होगा? डबल दो क्यों है? क्योंकि हमें इसका मल्टीपल करके ये प्राप्त करना है। अभाज्य गुणनखंड में हम क्या करते हैं, उसका सबका गुणा करके हमें बारह लाना है। ये कैसे होता है अभी मैं वो भी बता देता हूँ, इसका थोड़ा डिटेल बता देता हूँ, वो भी देख लेना। ठीक है, सबसे पहला जवाब आया है मनोज यादव। ठीक है मनोज, वेरी गुड। आइए, ये दो दो तीन कैसे आया, क्यों आया, कुछ लोग पूछ रहे हैं, बताएंगे, थोड़ा सब्र रखिए, वो भी बताऊंगा। दो बार दो क्यों आया वो भी बताऊंगा। आ, ये पंद्रह का क्या हो जाएगा, वन थ्री और फाइव। कुछ लोगों का सवाल है कि दो बार दो क्यों आया है। ठीक है, जो मैं बताना चाहता हूं वो समझिए। देखिए एक्चुअली क्या है, उसको निकालने के लिए ऐसे भाग करते हैं। सबसे पहले इन्हें दो से भाग करेंगे, तो आप जब दो से भाग करेंगे बारह को तो कितना आएगा, दो से भाग करेंगे बारह को तो छः भागफल आएगा, करके देख लीजिए। और फिर शेषफल जीरो आएगा। शेषफल से कोई मतलब नहीं, क्योंकि शेषफल जीरो ही आना चाहिए, तभी हम भाग करेंगे, अन्यथा करेंगे ही नहीं। इसको फिर से दो से भाग करेंगे तो शेषफल जीरो आएगा, तीन भागफल आएगा। अब ये कि जिससे पूरा कट जाए उसी से काटेंगे, तीन से भाग करेंगे तो तीन एक कम तीन। इस तरह से अब जब ये कहा जाएगा तो इसी पे छोड़ देंगे, इसी पे छोड़ देंगे। अब ये क्या हो गया आपका अभाज्य गुणनखंड हो गया। ठीक है, ये क्या हो गया, प्राइम फैक्टर हो गए जो यहाँ पे मिले हैं, छन के मिले एकदम फिल्टर होके। तो प्राइम फैक्टर ऐसे निकालते हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रहे, यहाँ पर हम उसी नंबर से भाग करेंगे जिससे भाग करने पे ये संख्या पूरा पूरा कट जाए, पूर्णतः विभाजित हो जाए, जिससे कोई संकोच रहेगा कि पूर्णतः विभाजित नहीं होगी उससे भाग नहीं करेंगे। ठीक है, समझ रहे हैं कुछ कि नहीं समझ रहे हैं ना भैया? आइए एक और बताते हैं। जैसे इधर साइड में देखिए, इधर साइड में देखिए, जैसे मान लेते हैं कि हमने लिखा यहाँ पर अठारह, इनको हम क्या करेंगे, अब किससे भाग करेंगे पहले ये बताइए। सबसे पहले इसके लिए तो आपको छोटा छोटा बेसिक चीजें आना चाहिए। पहले आपको संख्या की पहचान होनी चाहिए कि ये सम संख्या है, विषम संख्या है, भाज्य है, अभाज्य है, क्या है। तो ये सम संख्या है, अगर ये सम संख्या है तो क्या ये भाज्य है या अभाज्य है? तो ये सम भी है और भाज्य भी है, यानी कंपोजिट नंबर है। तो कोई भी अगर भाज्य संख्या है और सम भी है तो वो दो से पक्का कंप्लीटली डिवाइड होती है। ये आपको BASIC_MATH में सिखाया गया है। हाँ, दो से कंप्लीटली डिवाइड होती है तो दो से भाग करेंगे तो शेषफल जीरो आ जाएगा, आप सबको पता है। नौ बार जाएगा, दोनों अठारह। अब दूसरी संख्या को देख के पहचानेंगे, पहले उसकी शक्ल देखेंगे प्यार से, चश्मा उतार के, हाँ, कि भैया देखो इनको, ये सम है कि विषम है, भाज्य है कि अभाज्य है। जैसे कहते हैं ना किसी का शादी ब्याह देखने जाते हैं लोग क्या देखते हैं, देखा है लोग नंगा धड़ंगा है कि सीधा साधा है, मतलब मार काट करे वाले हैं, दोख पाप वाले या सीधा साधा धार्मिक लोग हैं, है ना। हम लोग क्या ही देखते हैं, मतलब किसी प्रकार का गड़बड़ नहीं होना चाहिए। तो इनको देखेंगे तो क्या है ये, ये सम संख्या नहीं है, लेकिन मॉडर्न जमाने में लोग ऐसा नहीं देखते। ये सम संख्या नहीं है, क्या ये भाज्य संख्या है? ये भाज्य है, लेकिन जब हमने देखा कि ये सम नहीं है तब उसी समय हम डिसाइड कर लिए कि अगर सम संख्या नहीं है तो वो दो से नहीं कटेगी, है ना। अगर सम संख्या नहीं है तो वो दो से डिवाइड नहीं होगी, मतलब कंप्लीटली डिवाइड नहीं होगी, शेषफल आ जाएगा। तो हम इसको दो से भाग करेंगे नहीं, फिर फिर दो से नहीं करेंगे तो किससे करेंगे, तीन से करेंगे। तो तीन से करिए, तीन से भाग करेंगे तो तीन बार जाएगा, तीन त्रिका नौ। अब उसी क्रम में इसको भी अगर देखें तो ये भी तीन से भाग करने पे कंप्लीटली डिवाइड होगा, वन शेषफल आएगा। ये चीजें ऐसे ही की जाती हैं। अगर हम बात करें अठारह का, तो भैया अठारह के जो ये फैक्टर होंगे, इसमें जो वन है लास्ट में इसको भी कर सकते हो आप, कोई फर्क नहीं पड़ता, ये ये भी आ जाएगा, इसमें भी एक बढ़ा सकते हो, लेकिन इससे कोई मतलब होता नहीं है। एक लाइन बढ़ जाती है, वन लिखने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो इनके जो ये फैक्टर इस तरह से बन जाएंगे, हाँ ऐसे, ये है अभाज्य गुणनखंड। समझ में आया ना? अफनेहा तिवारी, तुम पढ़ने आती हो कि सबका हाल चाल लेने आती हो? हाँ? आओ बताओ बहनी का हाल है, पढ़त लिखत या नहीं? ये यही करने आती, इनको पढ़ने लिखने नहीं मतलब है। अभी उस दिन पता नहीं क्या ऐसा कुछ हुआ था तो सॉरी और बोल रही थी, आज फिर हाल चाल लेने आ गई। पढ़ लीजिए, ये हो गया ना। हम्म, तो आप लोग एक बताइए, छोटा सा 48 का बताइए, 48 का बताइए, इसका कितना आएगा? 48 के अभाज्य गुणनखंड बताइए सभी बच्चे जल्दी से फटाफट बताइए। देखिए हम शुरू क्या करने वाले थे, हम लोग एलसीएम एचसीएफ में चल रहे थे, जो कि मैंने लगभग शुरू कर दिया है, लेकिन खत्म भी आज ही कर देंगे इस क्लास में। ये नहीं है कि अब ये पाँच दिन नहीं चलेगा, एलसीएम एचसीएफ आज ही खत्म हो जाएगा। सभी को समझ में आ रहा है? कमेंट करके बताइए। हाँ आ रहा समझ में? कुछ लोग जो चुपचाप हमें देख लेते हैं ना, एको बार नहीं बोलते हैं ना, उनके लिए बड़ी बद्दुआ निकलती है। अरे कम से कम एक आध बार तो कमेंट कर दिया करो हाँ हम हैं। चलिए वन टू और क्या होगा भाई, फिर से टू होगा, मल्टीपल लगाते जाओ। क्यों? क्योंकि दो से भाग करेंगे चौबीस आएगा, फिर दो से करेंगे तो बारह आएगा, फिर दो से करेंगे दो दूना चार दूना आठ। कुछ समझ में आ रहा है? एक बार दो से भाग करेंगे चौबीस आया, दो से भाग करेंगे बारह आया, दो से भाग करेंगे छः आया, फिर दो से भाग करेंगे तीन आया, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह और तीन अड़तालीस हो गया ना। दीपिका राठौर ठीक है, सही है। आनंद, नेहा, ये माहिरा पंडित तुम इतना गंदा सा नाम क्यों बनाई हो? हाँ इतना बड़ा सा, इतना बड़ा सा। अरे लोगों का नाम है ढंग से, कम से कम देखने में आता है। हाँ तुम्हारा नाम आ गया तो लगता है तुम्हारे पूरे गांव भर का नाम आ गया उसी में, खींच खांच मिला के। ठीक है, तो ये हो गया, आप समझ गए। हम बात कर रहे थे एलसीएम एचसीएफ की, आप ये सब समझ गए ना। देखिए मैथमेटिक्स ना बहुत ही प्यारा सब्जेक्ट है, एकदम वफादार है, बिल्कुल कुत्ते जैसा वफादार, समझ रहे हो ना। अब कहोगे ये कुत्ता उत्ता की बात कैसे आ गई? क्योंकि सबसे ज़्यादा वफादार कुत्ता ही होता है। उसे आप एक रोटी भले नहीं दे रहे हैं, मार के भगा देंगे, लेकिन अगर आप फिर बुलाएंगे तो फिर आएगा। लेकिन इंसान से बड़ा धोखेबाज दुनिया में कोई जीव है नहीं, उसमें से हम लोग एक हैं, मतलब आप भी हो, हम ही अकेले नहीं। आइए इधर देखिए, हाँ क्या करने वाले थे, एलसीएम और एचसीएफ पढ़ रहे थे। इसमें दो विधि होता है, आप दो विधि से कर सकते हैं। एक है गुणनखंड विधि और एक है भाग विधि।
ठीक है, हम सिर्फ आपको यहाँ पे मेथड सिखा रहे हैं, सिर्फ मेथड सिखा रहे हैं, बाकी बड़े बड़े क्वेश्चन अभ्यास प्रश्न वाली क्लास में करवाएंगे। अभी छोटे छोटे दे करके आपको सिर्फ सिखा रहे हैं। मजा आ गई ना? चलिए, तो अभी हम लोगों ने कुछ नंबर्स के एलसीएम किए थे, आपने देखा था, हम्म किए थे ना। अब हम क्या करेंगे, एचसीएफ करेंगे। क्या करेंगे, एचसीएफ। लेकिन एचसीएफ भी शायद बताया था, लेकिन फिर भी देख लेंगे। आइए कुछ नंबर ले लेते हैं, जैसे 24 ले लिया और एक 48 ले लिया, क्योंकि हमें सिखाना एक चीज़ और, जो डीएलएड वाले हैं btc first semester के, उनके में ऐसे ही आता है छोटा छोटा, बड़ा हाई फाई नहीं आएगा। हाँ थोड़ा ये हो सकता है स्टोरी के रूप में क्वेश्चन दे दिया, वो अलग बात है, मतलब डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछेगा ऐसे कि एलसीएम बताए तो, तो कोई कहानी दे सकता है, हाँ, कि फलाने फलाने खेल में इतने लोग शामिल हैं, उसमें इतने लोग दौड़ रहे हैं, इतनी ऐसे ऐसे हो रही, तो वो छोटी से छोटी संख्या बताइए जिससे उनको पराजित किया जा सके, ऐसे कुछ करके कहानी बनाएगा। तो जहाँ छोटी से छोटी आएगा वहाँ एलसीएम निकालते हैं, जहाँ बड़ी से बड़ी आएगा वहाँ एचसीएफ निकालते हैं। वो सब कैसे करते हैं आगे की बात आगे क्लास में करेंगे, पहले हम सीख लेते हैं, ठीक है। आइए इधर देखिए, तो सबसे पहले हम बात करेंगे गुणनखंड विधि से, क्योंकि इसमें एक सटीक छोटे में ही कर लेंगे। तो पहले इनके फैक्टर करते हैं सभी के, और एक एक के फैक्टर करने के बाद में फिर उनमें जो भी कॉमन होता है उनको लिखा जाता है, ठीक है। समझ रहे हो ना आप लोग? आओ चलो इधर देखें, इनके फैक्टर कैसे करते हैं वो मैं बता चुका हूँ। दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह तीन अड़तालीस, ये मैं बता चुका हूँ। जो सभी में कॉमन है पहले उनको घेरते हैं, ये ये भी कॉमन है। अरे भाई ये दो लिखा है, थोड़ा गंदा हो गया, वो अलग बात है। ये भी तो एलसीएम निकालना है तो एक दो इस जोड़े से लेंगे, एक दो इस जोड़े से लेंगे, एक दो इसमें से लेंगे और एक दो इसमें से लेंगे, ओ सॉरी तीन, दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस, ये गलत हो रहा है का, दो दूना चार दूना आठ, ये गलत हो रहा है मुझे लग रहा है। अच्छा एक ही बचा है। हम लोग क्या कर रहे हैं, एलसीएम निकाल रहे हैं, एलसीएम निकाल रहे हैं। तो जितने भी जोड़े बने थे उनको तो लिख लेंगे, फिर जो छूटेगा एक, ये बड़ा दयावान होता है, ये किसी को छोड़ता नहीं, भाई तुम भी आ जाओ, हाँ जिनकी शादी ब्याह नहीं हुई उनको भी बुला लेते हैं, इनका कोई जोड़ा नहीं, इनको भी मिला लेते हैं। अब इनका मल्टीपल करेंगे तो दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस दूना अड़तालीस, ये आंसर आएगा।
ये गुणनखंड विधि से आपका एलसीएम हो गया, ठीक है। इसी एलसीएम को अब हम भाग विधि से करेंगे बगल में, जिससे आपको अंतर समझ में आ जाए। विवेक कुमार चुपचाप क्लास देखिए बस, ठीक है, कमेंट मत करिए, क्लास देखिए, आंसर बताइए जब मैं बोलूं तब बस। इसमें से कितने लोग हैं जो इसको भाग विधि से कर लेंगे? आइए इधर देखिए, छोटके में कर देते हैं। भाग विधि से ऐसे हराई फंदाते हैं, ऐसे भाग विधि से करने के लिए आपको थोड़ा बहुत बेसिक जानकारी चाहिए ज़्यादा। हम इसको उस संख्या से काटते हैं पहले जिससे दोनों संख्या पूरी तरह से डिवाइड हो जाए। सबसे पहले देखते हैं कि ये सम है कि विषम है, भाज्य है कि अभाज्य है। आप सबको पता है ये दोनों अभाज्य संख्याएं नहीं हैं, ये दोनों भाज्य हैं। तो दो से कट जाएंगी, दो से भाग करेंगे तो बारह आएगा, दो से इसको भाग करेंगे तो चौबीस आएगा, दो से इसको भाग करेंगे छः आएगा, इसको करेंगे तो बारह आएगा, फिर दो से भाग करेंगे तीन आएगा, इसको करेंगे छः आएगा। यहाँ बात थोड़ा सा समझने लायक है। अभी तक एक एक गिनती से भाग कर रहे थे और सब कट जा रहा था ना, लेकिन अब ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि अब दो से भाग करेंगे तीन नहीं कटेगा। तो हम भाग तो दो ही से करेंगे अभी भी, तीन नहीं कटेगा तो इसको ऐसे लिख लेंगे पूरे इज्जत के साथ। ये थोड़ा काला हो गया, अलग बात है। फिर तीन, ये छः कट जाएगा, दो से भाग करने पर तीन आएगा। अब ये सभी देखो तीन तीन आ गए, तीन से कर देंगे, वन वन आ गया। जितना यहाँ मिलता है इनका डायरेक्ट गुणा कर लेते हैं, ये आंसर हो जाता है, बाकी कुछ नहीं करते हैं, ठीक है। जितना यहाँ पर मिलता है इन्हीं का मल्टीपल कर लेते हैं, इन्हीं को क्या बोलते हैं, एलसीएम। कर लेंगे ना सभी। ये भाग विधि से एलसीएम है, ये गुणनखंड विधि से है, दोनों मैंने बगल बगल दिखा दिया। इनका अभी ये पूरा नहीं हुआ, ऐसे इनका उतारेंगे नीचे। भैया देखो चार बार है ना ये, दो आ, चार बार, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह अड़तालीस, ये फाइनल हो गया। यानी भाग विधि से एलसीएम ये इतना होता है, गुणनखंड विधि से इतना फैलाना पड़ता है। एक ए, अब पुराने वाले एक हैं कि नए वाले हैं कोई भाई? देखिए आप लोग क्लास को लाइक करिए, नहीं तो ऐसे मज़ा नहीं आती है, और शेयर भी नहीं करते हैं, बड़ी दुख की बात है ये भी। कम से कम शेयर कर दिया करिए अपने दोस्तों वगैरह में, हम्म, ऐसे थोड़ा कम मज़ा आती है। आगे बढ़ें तो ये हो गया। अब आप लोग को बहुत ज़्यादा नहीं करवाने वाला इसमें। अब हम एचसीएफ की बात करते हैं, इसको तो फालतू में मिटा दिया, धोखा हो गया, नहीं तो मैं इसी में बता देता तो करना ना पड़ता, फालतू का स्याही जाएगी।
आप लोग मुझे ये बताइए कि दोनों विधि में से कौन सी विधि अच्छी लगी? गुणनखंड वाला अच्छा था या भाग विधि अच्छा था? अगर गुणनखंड वाला अच्छा था तो आप लोग जी लिख के कमेंट करिए, जी जी मतलब देसी भाषा में गुणनखंड। हम्म और अगर भाग विधि वाला अच्छा था तो बी लिख के कमेंट करिए, लेकिन बी लिखना है, बी भी नहीं लिखना। चलिए देखिए, तो ये हो गया गुणनखंड और भाग विधि हो गया। एलसीएम एचसीएफ ही बताना हमारा तात्पर्य था, चलो एचसीएफ बता देते हैं। ए भाई तुम हट जाए यहाँ से, निकल लो। जैसे नंबर ले लिया 125 और एक नंबर ले लिया 30, इनका हमें एचसीएफ करना है। भाग विधि से भी करना है, गुणनखंड विधि से भी करना है। गुणनखंड विधि में वैसे ही करेंगे, 125 लिखेंगे, फिर 30 लिखेंगे, इनके फैक्टर करेंगे, 3 से काटेंगे, नहीं कटेगा 5 से कटेगा ये। अब गुणनखंड कैसे करते हैं इसके लिए मैं 2-3 दिन चिल्ला चिल्ला के बताया हूँ, देखे हो जानते हो। इनके गुणनखंड करेंगे, दो तिहाई छः पंचे तीस। हाँ, इसमें एक चीज आसान है, जो दोनों में कॉमन है सिर्फ वही लिखते हैं, बाकी सब छोड़ देते हैं। तो सिर्फ 5 एक इसमें से एक निकलेगा, ये आंसर हो जाएगा बस। बाकी जो कॉमन नहीं है सब जाओ हटाओ भगाओ। ये सरकारी नौकरी हो गई है, जिसका हाईएस्ट नंबर जाएगा उसी को मिलेगा। आजकल तो इतनी लंबी धांधली होने लगी है ना, सरकार चाहती है कि तुम बेरोजगार रहो, किसी की भी सरकार हो, मैं किसी पार्टी की सपोर्ट या विरोध के बारे में नहीं बोल रहा हूँ, हाँ नहीं तो गरियाने लगो, ट्रोल करने लगो। बेरोजगार रहोगे, 100-200 रुपए देंगे नेताजी, मन जाके धूप में पानी में ताली बजाओगे, कुर्सी खाली नहीं रहेगी। हाँ, अगर रोजगार धंधा रहेगा, कुछ पढ़े लिखे रहोगे तो काहे जाओगे 200 रुपये लेकर के, है ना। जो आदमी हर दिन 2-4 हजार कमा रहा है वो 200 रुपये के लिए जाएगा ही नहीं। सरकार इसीलिए देखो बर्बाद करने पे लगी है। 2019 में वैकेंसी आई थी रेलवे की, एनटीपीसी ग्रुप डी के, आप सबको पता है लाखों फॉर्म आए थे, जानते होंगे आपके भी यार दोस्त जानने वाले डाले होंगे। अभी एनटीपीसी का उन्होंने कुछ दिया रिजल्ट वगैरह, उसमें इतना गड़बड़ करा है कि बात करेंगे तो क्लास गड़बड़ हो जाएगी, है ना। तो क्या करेंगे फिलहाल, वो तो उनका काम है, हम लोग तो उनको चुनते हैं ना जो मारने काटने वाली बातें करते हैं, क्योंकि हम लोग पहले धर्म पे विश्वास करते हैं, अपनी जाति पे विश्वास करते हैं, बाद में काम देखते हैं, है ना। धर्म और जाति के नाम पे देश में वोट पड़ता है।
तो बात क्या हो रही थी, आइए उधर चलते हैं। ये एचसीएफ था, ये गुणनखंड विधि था, हो गया। अब इधर भाग विधि से कैसे करते हैं, नंबर था 125 और 30। इधर आ जाइए, भाग विधि में जो छोटी संख्या होती है उस संख्या से बड़ी संख्या को डायरेक्ट भाग करा जाता है। तो छोटी संख्या 30 है, बड़की संख्या 125 है, इसको इससे भाग करेंगे। भाग करके देखिए, इनका भाग तो अब आपको देखिए, आप छोटे बच्चे हैं नहीं, इसके लिए आपको जोड़ना घटाना गुणा भाग आना चाहिए, तभी इसको कर पाएंगे। अगर नहीं आता तो फिर गड़बड़ है। 30 से इसको भाग करेंगे, कहोगे 30 का पहाड़ा आता ही नहीं, कौन मुझे ही आता है, मुझे भी नहीं आता है। गुणा करके बना लेते हैं। पहले 3 का भाग ट्राई करते हैं 12 में, तो 3 का भाग 12 में 4 बार जाएगा क्योंकि 3 चौक 12 होता है, इसलिए हम 4 से गुणा करेंगे 30 को, तो 4 तीन बारह, एक सौ बीस आएगा। मिल गया, बन गया। हम्म, 4 बार जाएगा, 120 आया, घटाएंगे 5 आएगा। यहाँ पे एक चीज समझना है, जैसे हम लोग हैं, हम लोग के पापा हैं, मम्मी है ना, लेकिन आने वाली जनरेशन के लिए हम लोग मम्मी पापा बन जाएंगे, है ना, अभी नहीं बने वो अलग बात है। तो वो जो है वो क्या हो जाएंगे, लड़के बच्चे हो जाएंगे। और फिर अगली आने वाली जनरेशन के लिए जो हम लोग के लड़के बच्चे होंगे वो मम्मी पापा बन जाएंगे। समझ रहे हो ना, ऐसा होता जाता है ना, कुछ समझ में आ रहा है? वैसे यहाँ होता है, पहले ये भाजक होता है, ये भाज्य होता है, फिर शेषफल आ जाता है। अब ये भाजक बन जाता है, कौन? ये भाजक बन जाता है, समझ रहे हैं ना। अब ये भाजक बन जाता है और ये भागफल बन जाता है। अब ये मत कहना कि पापा बच्चे बन जाते हैं और बच्चा पापा बन जाता है, ऐसा नहीं। ये नंबर भाज्य बन जाता है, यहाँ उतार लेते हैं, और जो शेषफल आया रहता है उससे भाग करते हैं, ठीक है। अब 5 का भाग करेंगे इसमें तो कितना आएगा भाई, पाँच छंग तीस सबको पता है, घटाएंगे 0 आएगा। जब शेषफल 0 आ जाता है तो उसी पे बंद कर दिया जाता है। ये तो दो या स्टेप में खत्म हो गया, नहीं तो कोनो कोनो कई स्टेप बनते हैं ऐसे। तो जो लास्ट में जिससे डिवाइड हुआ है, जिस संख्या से लास्ट में डिवाइड हुआ वही आंसर होती है। याद रहे यहाँ जो जाता है इससे कोई मतलब नहीं। हाँ, उससे कोई मतलब नहीं है, जो भाजक होता है उससे मतलब होता है। ये वैसे होता है जैसे देखिए एसएससी की कई स्टेप में परीक्षाएं होती हैं, एसएससी सीजीएल आप लोग अगर देते होंगे कोई जानता होगा, या फिर कोई भी परीक्षा देखिए उसमें कई स्टेप होते हैं, तो जो फाइनल स्टेप पास करता है उसी को नौकरी मिलती है। बाकी पहली परीक्षा हम तो सब आजमा लेता है, हाँ माहौल बनाने जाता है, वैसे यहाँ होता है। ये तो दो ही बार में कट गया, नहीं तो कोनो कोनो चार पांच बार होता है, लास्ट में आंसर आता है। एक से ज़्यादा कॉमन हो तो, अच्छा अच्छा, एक से ज़्यादा कॉमन हो तो इनका सवाल है डॉली का, ठीक है। इसमें देखिए मैं बता देता हूँ, आइए इधर भी देख लेते हैं। अगर एक से ज़्यादा गिनती कॉमन हो तो, ठीक है, इसी में चिपका लो भाई थोड़ा सा बगल में, मुझे लिखना ना पड़े ज़्यादा, फालतू का खर्चा पानी करना पड़ता है। आइए देखिए एक नया सवाल बन रहा है, इसको लिखिए सभी, नया सवाल है। यहाँ कोड नंबर है, क्वेश्चन नंबर नहीं है। आ, मान लेते हैं 125, यहाँ पे 150 हो गया, अब तो बहुत सारा कॉमन हो जाएगा। 150, दो से भाग करेंगे पहले 75 आएगा, तीन से भाग करेंगे 25 आएगा, आ, सही जा रहा हूँ ना? दो से भाग करेंगे 75 आएगा, तीन से भाग करेंगे 25 आएगा, फिर पाँच से करेंगे, फिर पाँच से करेंगे। इनको ऐसे करते हैं, गुणा कर लें तो वो संख्या आ जाए। दो तिहाई छः पंचे तीस, पंचे एक सौ पचास, ठीक है। अब देखिए ये कॉमन पाँच है, इसमें भी है। अब इसमें थोड़ा खाया पिया मोटा तगड़ा अलग बात है, इसमें थोड़ा जल्दी में टेढ़ा मेढ़ा हो गया, कुपोषण का शिकार है वो अलग बात है। ये इसमें भी कॉमन है, इसमें भी है। क्यों, यही सवाल था ना, कौन पूछा था भाई? हम्म, लेकिन इनका पूछा एक ही मिला, मतलब दो ही तो हो गया, ठीक है, दो हो गया ना, एक से अधिक भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। अब एच सी एफ करेंगे तो जितने कॉमन थे इन दोनों में से एक लिखेंगे, इन जोड़ों में से भी एक लिखेंगे, फाइनल में इसका 25 आंसर आएगा। इसको ऐसे समझ लीजिए जैसे आजकल के नए ज़माने के स्कूलों में पेरेंट्स मीटिंग होती है, तो भाई पेरेंट्स अक्सर प्रथम प्राथमिकता तो माता पिता को ही दी जाती है। अगर किसी के माता पिता कारणवश कहीं दूसरी जगह रहते हैं, दूर रहते हैं, या फिर भगवान को प्यारे हो गए हैं तो फिर अलग बात है, वैसे भगवान ना करे ऐसा किसी को हो, तो माता पिता में से एक ही जाता पेरेंट्स मीटिंग में, जोड़े रहते हैं ना दो, किसी का निमंत्रण शादी पड़ता है, अगर कोई बहुत ज़्यादा खास नहीं है तो दोनों में से एक का चले जाते हैं। और कहीं मौसी के यहाँ है, नानी के यहाँ है, हाँ जीजा सड़वाइन के यहाँ है, तो दोनों चले जाते हैं।
समझ रहे हो ना? तो वैसे क्या करते हैं, कितने भी जोड़े बने हो इनके, कितने भी जोड़े बने हो, उनमें से एक का एक यहाँ लिखते हैं, दोनों नहीं लिखते हैं, ठीक है। जैसे इसमें दो दो का जोड़ा बना था ना, दो दो का, इसमें से एक यहाँ लिखेंगे। अगर यहाँ पर सोचिए, अगर ये तीन होता तो ये तीन का भी एक जोड़ा बन जाता, तीन का भी एक बन जाता, तो यहाँ पर एक तीन और हो जाता, समझ रहे हैं ना। ये ऐसा कब होता, जब ये, मैं इसको एक क्वेश्चन बना देता हूँ, पचम पच्चीस या पचहत्तर, ए रुक जा भाई, एक और क्वेश्चन बन जा रहा है, ये लो, ये पचहत्तर हो गया। अब देखो ये आंसर बदल जाएगा, अब, अब आंसर बदल जाएगा। अब इनके जोड़े कैसे बने, ये तो ठीक है, ये भी ठीक है, सब ठीक है, यहाँ पे एक तीन और आ जाएगा, ये आंसर हो जाएगा पचहत्तर। समझ में आया ना सभी को कि नहीं? किसी को कोई डाउट है तो बताइए, ठीक है। किसी को कोई डाउट है? 125 और 150 का एलसीएम निकालिए, क्या है भाई, इसमें कोई मुसीबत है का? नहीं ना, तो ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। ये हो गई कहानी ख़त्म। मुझे लगता है आज का टाइम भी काफ़ी ज़्यादा हो गया है, तो आप सभी जितने भी साथी जुड़े हैं वो क्लास को लाइक ज़रूर करें, और हाँ, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, जिससे कि वो घर बैठे आराम से और फ्री पढ़ पाएँ। ये क्लास सप्ताह में सिर्फ दो दिन लाइव होती, तीन दिन, सोमवार, मंगलवार और बुधवार, तीन दिन यूट्यूब पे लाइव होती है। अगर आप चाहें तो सोमवार, मंगलवार और बुधवार देख सकते हैं। इसके पहले हम आपको थोड़ा सावधान करना चाहेंगे। आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, एयरटेल ब्रॉडबैंड प्रयागराज में सबसे ज़्यादा घटिया। ये हमारा फीडबैक है, कोई प्रचार नहीं है। हम एयरटेल ब्रॉडबैंड पिछले दो साल से यूज करते हैं, डेढ़ दो साल लगभग होने वाला है। हर महीना नौ सौ तिरालीस रुपये का रिचार्ज होता था, आपकी क्लासें चलती थी, मतलब मान लीजिए हज़ार रुपये का रिचार्ज। हमने इसमें अब की बार साढ़े ग्यारह हज़ार का रिचार्ज किया साल भर का, ग्यारह हज़ार पाँच सौ लगभग बता रहा हूँ अमाउंट होता है, जो लोग यूज करते हैं उन्हें मालूम होगा कितना होता है। उसके बाद से भैया इनकी हालत गड़बड़ है। हम्म, कई बार कोशिश किया, बहुत बार कंप्लेन किया, कितना टाइम बर्बाद होता है इनके चक्कर में। जियो का नेट, रेल वायर का, B S N L B four S, ये सब बढ़िया चल रहे हैं, लेकिन इनका घटिया। तो इसलिए सावधान हो जाएं, अगर बर्बाद नहीं करना चाहते हैं तो इसका यूज ना करें। कोई नया लगवाना चाहता है तो बिल्कुल भी ना सोचें, ठीक है।
तो फिलहाल हमारा बताना कर्तव्य था, आप लोगों की इच्छा, हम जैसा झेल रहे हैं सोच रहे हैं कि आप ना झेलें। बाकी अगर आपको हर दिन क्लास करना है तो आप PVR study app download करिए और PVR study app में जा करके पूरा कंप्लीट कोर्स भी आप ले सकते हैं, जिसमें आप सातों दिन पढ़ सकते हैं। ठीक है, अगर कोई डाउट है, कुछ भी कहना है तो नीचे नंबर चल रहे हैं, उस पर आप मैसेज करिए, उस पर आप फ़ोन कॉल कर सकते हैं और हमारी क्लासों को ज्वाइन भी कर सकते हैं। यूट्यूब पर क्लासें तीन दिन बिल्कुल फ्री चलती हैं, आप इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए जिससे कि आपको कंप्लीट कोर्स पूरा यूट्यूब पे मिल सके। और हम पूरा पढ़ाएंगे यूट्यूब पे, ऐसा नहीं कम पढ़ाएंगे, थोड़ा पढ़ाएंगे, सब पढ़ाएंगे, पूरा फ्री पढ़ाएंगे, सब पढ़ाएंगे, लेकिन टाइम नहीं बच पाता, इस वजह से अभी सिर्फ तीन दिन चल रही है। ठीक है, तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को, दिल से thank you, आपने पूरा क्लास देखा, एक घंटे का टाइम दिया। मिलते हैं फिर मंडे को।